नमस्कार, मैं doctor Vinay Gupta Kaithal breaking TV से, जहां आज के टफ कंपटीशन के युग में करोड़ों की जनता के बीच और करोड़ों छात्रों के बीच कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम क्लियर करना किसी के लिए भी महाभारत साबित हो सकता है। वहीं एक करिश्मा कर दिखाया है हमारे कैथल जिले के दो युवा छात्रों ने, जिन्होंने अभी अभी बारहवीं की परीक्षा पास की थी और नीट यूजी मेडिकल की परीक्षा में अच्छे अंक हासिल करके एमबीबीएस की सीट अर्जित की है। आइए बात करते हैं उनसे। जी sir, good evening.
Good evening sir.
Sir अपना नाम बताइए।
मेरा नाम हर्ष चट्ठा है।
हम्म, क्या रैंक है आपका?
मेरा रैंक नीट यूजी के पेपर में six thousand one hundred seventy eight है।
और मार्क्स कितने आपके?
मार्क्स सिक्स थर्टी नाइन।
और कौन कहाँ से आपने स्कूलिंग कंप्लीट की?
मेरी schooling O S D public school Kaithal से थी और बस मैंने कोई कोचिंग या ट्यूशन नहीं की।
हम्म। अच्छा, तो मतलब आपने कोई कोचिंग कोई ट्यूशन कहीं से नहीं ली?
नहीं।
और ट्वेल्थ के बाद फर्स्ट अटेम्प्ट में ही आपने ये रैंक हासिल कर लिया?
यस।
तो कैसे स्टडी की, कितनी देर स्टडी की और किस सब्जेक्ट को ज़्यादा प्रिपेयर किया?
मैंने सेल्फ स्टडी पे ज़्यादा फोकस किया बजाय कि ट्यूशन्स पे।
स्टार्टिंग से करना है क्या? जी बताइए।
मैंने सेल्फ स्टडी पे ज़्यादा फोकस किया और हर रोज़ की पढ़ाई, हर रोज़ का होमवर्क हर रोज़ किया और जो भी डाउट्स थे वो स्कूल में टीचर से पूछ लेता था और अपने फ्रेंड से भी जो कोचिंग पे जाते थे उनसे भी गाइडेंस लेता रहता था और मेरे टीचर्स ने और फैमिली ने बहुत सपोर्ट किया।
हम्म। हम्म। क्या और कोई माध्यम से, कोई और सोर्स से भी आपने स्टडी की, जैसे इंटरनेट से या किसी ई बुक से, ई जर्नल से, ई कोचिंग से, जिससे आपको हेल्प मिली हो?
नहीं, सिर्फ मैंने ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन की थी ऑनलाइन टेस्ट देने के लिए ताकि पेपर कैसा आता है उसका आइडिया हो।
हम्म। प्रैक्टिस टेस्ट का आइडिया हो जाए। अच्छा, और आपने को करिकुलर एक्टिविटीज़, क्योंकि अ, कई बार देखा जाता है कि पेरेंट्स जो हैं वो ज़्यादा पढ़ाई का प्रेशर बच्चों के ऊपर डालते हैं, तो क्या इस तरह का प्रेशर आपके ऊपर था और फ्री टाइम में आप कैसे उस चीज़ को यूटिलाइज करते थे, क्या लेजर एक्टिविटीज़ थी आपकी?
मेरे पेरेंट्स का मुझे बहुत सपोर्ट मिला है और हमारे घर का एनवायरनमेंट बहुत अच्छा था।
हम्म।
जब भी मैं पढ़ना चाहता था मुझे पढ़ने दिया जाता था और जब मैं नहीं पढ़ना चाहता था तब मैं और भी जैसे मैं योगा भी करता था और मैं टेंथ तक मैंने चार बार योगा नेशनल कंपटीशन में पार्ट लिया है, नेशनल level.
हम्म। अच्छा, Okay okay.
Yes.
तो स्पोर्ट्स में भी मतलब आप अच्छा प्रेजेंट कर रहे हैं और पढ़ाई में तो आपने टॉप किया ही है।
यस।
तो मतलब ये कहें कि आप एक आइडियल स्टूडेंट हैं, आइडियल एग्जाम्पल हैं कैथल के बच्चों के लिए भी और देश के बच्चों के लिए भी।
यस।
ट्वेल्थ की पढ़ाई, बारहवीं की पढ़ाई भी इस चीज़ में मैटर करती है क्या? कंपटीशन और ट्वेल्थ की पढ़ाई में कितना डिफरेंस है?
सिलेबस तो दोनों का सेम होता है, लेकिन ट्वेल्थ में थोड़ा सब्जेक्टिव होता है और नीट के पेपर में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आते हैं तो थोड़ा बहुत डिफरेंस होता है, लेकिन पढ़ाई दोनों के लिए सेम करनी पड़ती है।
मतलब आप ये कह रहे हैं कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए ज़्यादा अलग से पढ़ाई करने की ज़रूरत नहीं है, आपका ट्वेल्थ की अगर जिसने बेसिक स्टडी की हुई है आराम से क्लियर कर सकते हैं।
हाँ।
चलिए ठीक है, तो यहाँ बात करते हैं एक और छात्र से जो हमारे साथ मौजूद हैं और जिन्होंने नीट यूजी की परीक्षा जो है क्लियर की है और उन्होंने भी एमबीबीएस का अंडर ग्रेजुएट एंट्रेंस एग्जाम जो है क्लियर किया है। बात करते हैं। सर, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम नवदीप धीमान है। मेरे नीट ट्वेंटी ट्वेंटी में मार्क्स 622 हैं 720 में से, और मेरी ऑल इंडिया रैंक 11019 है।
अच्छा, आपकी स्कूलिंग कहाँ से है?
O S D A V public school Kaithal से मैंने स्कूलिंग की है।
तो आपने ट्वेल्थ के बाद जो है कोई कोचिंग वगैरह या ट्यूशन वगैरह ली?
हाँ जी, मैं दो साल से आकाश इंस्टीट्यूट में यहीं कैथल ब्रांच से ही कोचिंग ले रहा हूँ। उनकी पूरी गाइडेंस के अंडर ही मैंने प्रिपरेशन की। उन्होंने जैसे मुझे सिखाया कि कैसे टेस्ट पेपर अटेम्प्ट करने हैं, कैसे टाइम मैनेज करना है, तो उस उन्हीं की गाइडेंस में मैंने अपनी प्रिपरेशन की है। तो मैं अपनी सफलता का श्रेय अपने माता पिता, अपने टीचर्स, अपने स्कूल के टीचर्स, परमात्मा को देना चाहूँगा।
तो आप फ्री टाइम में क्या करते थे? क्या सारा दिन पढ़ाई करते थे? क्या संदेश है आपका कैथल के और देश के बच्चों के लिए?
जी, जैसे अ, ये होता है कि कई बार जैसे बहुत ज़्यादा बोर हो गया पढ़ाई करके तो कभी-कभी टीवी देख लिया, लेकिन ये नहीं कि हर समय टीवी देखता रह गया, हर स, हर समय मतलब दोस्तों से खेलता रहा, बात करता रहा, ऐसा नहीं। पूरा फोकस पढ़ाई पे था, तक ये बस ये था कि पहली बारी में निकालना है बस नीट तो।
तो मतलब आपने बिना ड्रॉप के और ट्वेल्थ एकदम से पास आउट करके और ये एग्जाम क्लियर कर दिया।
जी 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 जी।
तो ये थे हमारे कैथल जिले के दो होनहार छात्र हर्ष और नवदीप, जिन्होंने बिना किसी कोचिंग को ज्वाइन किए, हालांकि इन्होंने ऑनलाइन टेस्ट सीरीज ज्वाइन की और कैथल में ही मौजूद आकाश इंस्टीट्यूट से कोचिंग ली। ये उन देश के बच्चों के लिए उदाहरण है जो ये मानते हैं कि किसी भी तरह के एंट्रेंस का एग्ज़ाम को क्लियर करना काफ़ी मुश्किल होता है, लेकिन हर्ष और नवदीप ने ये साबित कर दिया है कि अगर मन में सच्ची लगन हो और वो ठान लें कि किसी भी एग्ज़ाम को क्लियर करना है तो कोई भी लक्ष्य नामुमकिन नहीं है। ये थी Kaithal TV, Kaithal breaking TV की ओर से भी हर्ष और नवदीप को कैथल जिले का नाम रोशन करने के लिए हार्दिक बधाई। मैं doctor Vinay Gupta, Kaithal breaking TV, सहयोगी कैमरामैन कुलदीप तंवर के साथ।